tableau का DashBoard हमने पिछले लेक्चर के अंदर बनाया। इस लेक्चर के अंदर मैं आपको tableau का DashBoard पब्लिकली किस तरीके से आप शेयर कर सकते हैं लोगों के साथ और उसको शेयरेबल लिंक के साथ आप लोगों को बता सकते हैं कि ये देखो मेरी data visualization की स्किल्स कुछ इस तरीके से हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अमार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। भाई आप सीख रहे हो ना, that's good, let's jump into it. ये हमारा DashBoard है जो हमने पिछले लेक्चर के अंदर बनाया था, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है पूरी प्लेलिस्ट का, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। अच्छा, अगर आप यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर पे जाएंगे, यानी कि यहाँ पे टॉप राइट पे जाएंगे, तो यहाँ पे आपके पास फाइल का बटन आ रहा होगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास सेव टू tableau public आ जाएगा या save to tableau public as आ जाएगा। आप कंट्रोल एस भी दबा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। जैसे आप क्लिक करते हैं तो what happen is your connection has probably time out to reconnect Tableau server code. अच्छा जी, मैं इसको कंट्रोल कंट्रोल एस करता हूँ तो यहाँ पे ये मेरे पास tableau public के साथ साइन इन जो है वो रिक्वेस्ट करेगा। I have to sign in here, और इसको साइन इन करने के लिए मैं यहाँ पे जूम आउट करता हूँ पहले, क्योंकि ज़ाहिर बात है मैं अपना ईमेल और बाकी चीज़ें नहीं बताना चाहता, तो इस वजह से just give me one second, मैं ताकि अपना पासवर्ड और आईडी जो है वहाँ पे ऐड कर लूँ। ओके जी, तो जैसे मैंने यहाँ पे कंट्रोल एस पे क्लिक किया था, मैं दोबारा से आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे आप जाके कंट्रोल एस पे क्लिक करते हैं, सेव टू tableau public आ जाएगा। ऑब्वियसली आपको अपनी आईडी बनानी पड़ेगी और गूगल क्रोम के ऊपर आपकी आईडी जो है वो चलनी होगी। अगर आपके पास tableau public की आईडी नहीं है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि पहले tableau public की आईडी बना लें और आप tableau public को यहाँ से साइन इन कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे साइन इन पे बटन पे क्लिक करता हूँ, then it will ask me कि साइन इन करो, तो मैं यहाँ पे भी साइन इन कर लेता हूँ। साइन इन करने के बाद ये इस तरीके से मेरे पास ये पूरे का पूरा साइन इन हो जाएगा and then this is my tableau public. और अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जैसे मैंने कंट्रोल एस दबाया था, कंट्रोल एस दबाने से ये मेरे पास इस तरीके से ये आ जाएगा कि आप publish this workbook will make it available on the public. ठीक है, तो वर्कबुक का टाइटल मैं यहाँ पे बता सकता हूँ और पूरी की पूरी वर्कबुक को, को भी यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ, या मैं कुछ भी यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे लिखता हूँ टेस्ट DashBoard, मैं इसे सेव करता हूँ। सेव करने के बाद ये मेरे पास जो सारे के सारा व्यूज़ है ये ऑनलाइन जा रहा है और इसको फेच कर रहा है। It will take some time और स्टेप एट बाई एट जो है इस पर काम करेंगे। It will take some time like this और आपके सामने ये आपको टाइम भी बता रहा होगा और आपका डेटा जो है वो tableau public के ऊपर लाइव चला गया। एक तनबीह मैं यहाँ पे आपको कर दूँ कि प्लीज़ आपने कभी भी अपना पर्सनल डेटा यहाँ पे शेयर नहीं करना। You have to share only the things which you don't really want to share with public, you you really want to share with public. अच्छा, मतलब ये है, इंग्लिश में रहने देते हैं, urdu में बताता हूँ कि tableau public पे सिर्फ वो चीज़ आपने पब्लिश करनी है जो आपका सेंसिटिव डेटा नहीं है, यानी कि आपकी रिसर्च का डेटा ना हो। ये ना हो कि तुम रिसर्च वाला डेटा यहाँ पे पब्लिश कर दो। तो ये आपका डैशबोर्ड है। ऑब्वियसली ये डैशबोर्ड आप किसी भी तरीके से इसको सेट भी कर सकते हैं और ये डैशबोर्ड जो है आप डिफरेंट तरीके से देख भी सकते हैं। अगर आप व्यू इन tableau public पे क्लिक करेंगे तो ये डैशबोर्ड डैशबोर्ड एडिट होके भी आ जाएगा and then you can select different kind of things here. और यहाँ पे आपको पता है क्योंकि ये वेबसाइट की लेआउट है, then you have to change the layout on your data set in your Tableau public. और आप यहाँ पे जाके इसकी लेआउट को एडिट भी कर सकते हैं and you can do different kind of things here. ठीक है जी, तो ये बेसिकली डैशबोर्ड इस तरीके से पब्लिक हो गया। यहाँ पे जितने लोगों ने देखा वो व्यूज़ आ जाएंगे, स्टार भी आ जाएंगे and then you can also see कि कब पब्लिश हुआ, कब अपडेट हुआ। अब जैसे ही मैं यहाँ पे इस tableau public की लेआउट को थोड़ा सा मॉडिफाई करने की कोशिश करता हूँ, लाइक this, control S दबाता हूँ। कंट्रोल एस दबाने के बाद ये tableau टेस्ट डैशबोर्ड जो है ये मेरा चला जाएगा। मैं इसको सेव करता हूँ। वो कहते हैं पहले से मौजूद है, इसको ओवरराइट करना। मैंने कहा yes, it will process the same thing again. और यहाँ पे आप देखेंगे ये सेम थिंग प्रोसेस हो रही है। और अगर मैं जूम इन करके दिखाऊं, you can see कि हमारे पास सेम थिंग जो है वो प्रोसेस हो रही है और इसके बाद ये ऑटोमेटिकली इसे ओपन कर देगा जैसे ये कंप्लीट होगा। आपका इंटरनेट की स्पीड पे डिपेंड करता है, तो मेरे पास इंटरनेट की स्पीड कुछ इस तरीके से है, तो here you go. तो आपके पास ये पूरे का पूरा डैशबोर्ड इस तरीके से शो हो जाएगा। ये बिल्कुल एक सैम्पल डैशबोर्ड है, आप इसमें अपनी तरफ से चार चांद लगा सकते हैं। It's totally up to you and then you can actually play with this dashboard. ठीक है जी, सो ये एक स्मॉल सा डैशबोर्ड मैंने आपको बना के दिखाया। अगर मैं यहाँ पे tableau public के ऊपर क्लिक करूँ, you can see कि मेरे जो काफ़ी जो लोग हैं, विज ऑफ the day अगर आप देखें यहाँ पे, तो आपको नज़र आएगा कि there are many people जो ऑटोमेटिकली डैशबोर्ड्स बना के अपलोड कर रहे हैं। बड़े बड़े आला किस्म के डैशबोर्ड हैं। जैसे ये वाला एक डैशबोर्ड है, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, you will see कि वकार अहमद शेख हैं कोई, इन्होंने tableau public के ऊपर ये अपना डैशबोर्ड जो है उसे ऐड किया हुआ है। सो इस तरीके से आप डैशबोर्ड जो है वो बना के लोगों को दिखा सकते हैं और ये व्यूज़ आपके सामने आते हैं, यानी कि दस सौ चौरासी, यानी कि एक हज़ार चौरासी लोगों ने देखा है, बाईस लोगों ने इसे स्टार किया है, स्टार का मतलब ऐड टू फेवरेट है। और यहाँ पे आप डिफरेंट किस्म के हैशटैग यूज़ करते हैं, it's a kind of social media या कम्युनिटी ऑफ tableau public. और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सिर्फ यही नहीं, आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं, इसको इमेज के तौर पे भी, क्रॉस टैब के तौर पे भी, पावर पॉइंट भी और tableau वर्कबुक के तौर पे भी। मैं इसको tableau वर्कबुक के तौर पे यहाँ पे डाउनलोड करता हूँ और जैसे मैं इसको डाउनलोड करता हूँ ये वर्कबुक मेरे पास आ जाती है। मैं इस वर्कबुक को अगर मैं डाउनलोड में जाके इस वर्कबुक को राइट क्लिक करके ओपन विद tableau करूं, देन प्रोबेबिलिटी है कि ये वर्कबुक मेरे पास जो है वो ओपन हो जाएगी and I can actually play with this dashboard और मैं अपनी मर्ज़ी से अपने डेटा के ऊपर भी सेम किस्म का डैशबोर्ड जो है वो बना सकता हूँ। So it's totally up to you, आप किस तरीके से इस तरह के डैशबोर्ड्स को देख सकते हैं। और यहाँ पे आप देखें कि maintenance update for tableau public is available. मैं यहाँ पे इसे क्लिक करता हूँ एंड here you go, ये पूरे का पूरा डैशबोर्ड जनाब आपके सामने हाजिर है, किस तरीके से बना है, किसने बनाया है, और वो पूरी की पूरी वर्कबुक यहाँ पे मौजूद है। That's the beauty of Tableau community, tableau public. आप अपने डैशबोर्ड भी शेयर करें। अब की असाइनमेंट आप लोगों की ये है कि प्लीज़ आप अपना कोई भी एक डेटा सेट उठाएं, उसका कमाल का डैशबोर्ड जो है वो बनाएं और उस डैशबोर्ड का लिंक कमेंट सेक्शन में पेस्ट करें ताकि बाकी लोग भी देखें और आपको सराहें भी और कमेंट्स या स्टार करके आपके डैशबोर्ड को और भी ज़्यादा जो है वो पॉपुलैरिटी की तरफ लेके जाएं। क्योंकि tableau public जो है विज ऑफ द डे यानी कि विजुअलाइजेशन ऑफ द डे के तौर पे डिफरेंट किस्म के डैशबोर्ड पे शो करता है। अपना ख्याल रखें, नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं और tableau के बारे में हम और भी बहुत कुछ सीखने वाले हैं। Take care, see you in the next one. अल्लाह हाफिज़।